अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आप लोगों के लिए chinese biryani recipe लेकर आई हूँ, जो fried rice से थोड़ी सी डिफरेंट है और झटपट से ही बनने वाली रेसिपी है। मैंने इसको थोड़ा सा डिफरेंट तरीके से बनाया, अभी आप आगे वीडियो में चल के देखेंगे और बच्चों को ये बेइंतहा पसंद आने वाली है इंशाल्लाह। तो टाइम नहीं ज़ाया करते हैं, आज जल्दी से इसको स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 350 ग्राम बोनलेस चिकन छोटे पीसेस कर लिए इसके। आधी चाय का चम्मच नमक, एक चौथाई चाय का चम्मच काली मिर्चें, एक चौथाई चाय का चम्मच चिली फ्लेक्स और लहसुन पाउडर डाला आधी चाय का चम्मच, सिरका एक खाने का चम्मच, सोया सॉस एक खाने का चम्मच, हॉट सॉस आधी चाय का चम्मच या फिर चिली सॉस भी डाल सकते हैं आप। और गार्लिक पाउडर की जगह पे आप फ्रेश लहसुन का पेस्ट बना के डाल सकते हैं। नमक आप अपने जायके के मुताबिक डालिएगा। इन सब चीज़ों को मिक्स करेंगे और चिकन को कवर करके आधे घंटे के लिए एक साइड पे रख देंगे। इस दौरान आप सब्जियां काट लें, चावल बॉईल कर लें, बाकी की तैयारी कर लें। यहाँ पे आधे घंटे के बाद तीन अंडे लिए हैं लार्ज साइज़ के। अंडों की क्वांटिटी कम ज़्यादा की जा सकती है अपने टेस्ट के मुताबिक। एक चुटकी नमक डाली है और यहाँ पे दो खाने के चम्मच ऑयल इसमें एग हम लोग फ्राई करेंगे। मैंने ऑलिव ऑयल का यूज़ किया, आप लोग चाहें तो कोई भी कुकिंग ऑयल यूज़ कर सकते हैं। अब यहाँ पे आपकी अपनी मर्ज़ी है, आप अंडे बड़े साइज़ में स्क्रम्बल करना चाहते हैं बड़े साइज़ में कर लें, छोटे साइज़ में करने छोटे साइज़ में कर लें। मैंने बस मुनासिब सा साइज़ रखा था इसका, बस इसको निकाल के एक प्लेट में साइड पे रख लेंगे। सेम पैन में दो खाने के चम्मच फिर मैंने ऑयल लिया और अगेन ऑलिव ऑयल यूज़ किया मैंने और जो मैरिनेट करके चिकन रखा था उसको इसमें डालेंगे। मीडियम हीट पे पकाएंगे इसको। इसको हमने सिरका भी लगाया हुआ है, सोया सॉस भी लगाया हुआ है, इसलिए ये आराम से ही टेंडर हो जाएगा। इसको कोई कवर करने की ज़रूरत नहीं है, मैंने विदाउट कवर किए इसको पकाया है। और अगर इन केस अगर आपको लगे कि कच्चा है ये नहीं पक रहा तो फिर कवर करके आप पका लें। मैंने कवर नहीं किया, ज़रूरत नहीं पेश आएगी, लेकिन इन केस अगर लगे आपको तो आप कवर कर लीजिएगा। ये देखें अच्छी तरह से टेंडर हो गया है। मैंने मीडियम हीट पे इसको पकाया, लो हीट पे नहीं पकाया। पानी खुश्क होने तक इसको पकाना है। अच्छी तरह से इसका पानी ड्राई करेंगे और फिर हम इसमें बाकी की चीज़ें ऐड करेंगे। बाकी की जो चीज़ें उसमें सब्जियां, एक कप मैंने बारीक कटी हुई गाजर का इस्तेमाल किया, स्प्रिंग अनियन का वाइट वाला पार्ट यूज़ किया है और शिमला मिर्च मैंने डिफरेंट कलर्स की यूज़ किया है। आप लोग चाहें तो किसी भी कलर की शिमला मिर्च इस्तेमाल कर सकते हैं। आधा कप मैंने मटर इस्तेमाल किए हैं और ये अमेरिका में जो मटर मिलते हैं ये बहुत सॉफ्ट हैं, इसको बॉईल करने की ज़रूरत नहीं, लेकिन अगर आपके पास सख्त हैं तो आप उसको ज़रूर बॉईल कर लीजिएगा।
एक चाय का चम्मच सफ़ेद मिर्च और नमक आप अपने जायके के मुताबिक डालिएगा। पहले नमक हमने चिकन में डाला था, अब सब्जियां डाली हैं तो सब्जियों को भी नमक चाहिए, तो ये सब्जियों के हिस्से का हमने नमक और वाइट पेपर डाली है। सफ़ेद मिर्च हो सके तो ज़रूर इस्तेमाल कीजिएगा, अगर नहीं है तो फिर काली मिर्च इस्तेमाल कर लें। इसको मीडियम हाई हीट पे पकाएंगे जब तक इसका पानी ड्राई ना हो जाए। चावल मैंने दो कप बॉईल करके रखे हुए थे, नमक के साथ मैंने पानी में चावलों को बॉईल किया है और ये बासमती राइस है। आप लोग चाहें तो कोई भी राइस का इस्तेमाल कर सकते हैं, ये देसी स्टाइल में बना रहे हैं तो मैंने बासमती राइस इस्तेमाल किए हैं। चाइनीज़ नमक डाली है और मैंने थोड़े से इसके अंदर काली मिर्चें डाली हैं और ऑलिव ऑयल डाला। ऑलिव ऑयल जो है वो सिर्फ मैंने टेस्ट के लिए डाला है, आप इसको स्किप कर सकते हैं और चाइनीज़ नमक ऑप्शनल है। काली मिर्चें अगर आप डालते हैं तो कोशिश करें कि ताज़ी काली मिर्च ग्राइंड करके डालें, जो फ्रेश है उसका एक डिफरेंट टेस्ट आएगा। बाकी के जो हाफ चावल हैं वो ऊपर डालेंगे और दोबारा से इसके ऊपर चाइनीज़ नमक ऑप्शनल है, नहीं डालना बेशक ना डालें। काली मिर्चें, ताज़ी काली मिर्चें डालिएगा, ज़्यादा अच्छा टेस्ट आएगा। और इसके ऊपर बस आधा कप पानी डालेंगे और जो हमने स्प्रिंग अनियन कट करके पहले वाइट वाला पार्ट यूज़ किया था, अब ग्रीन वाला उसका पार्ट यूज़ करेंगे। अंडे जो फ्राई करके रखे थे वो इसके ऊपर डालेंगे और इसको आठ से दस मिनट का दम देंगे। fried rice में और ये जो chinese biryani में ये फ़र्क है कि fried rice मतलब fried rice, राइस को फ्राई किया जाता है, लेकिन ये chinese biryani है, इसको हमने देसी टच दिया, ये ऑथेंटिक रेसिपी तो नहीं है, इसलिए मैंने इसको chinese biryani का नाम दिया और यही वजह है कि इसको दम दिया गया है। अदरवाइज़ जो ऑथेंटिक रेसिपी है उसको fried rice कहते हैं और उसमें राइस को फ्राई किया जाता है, दम नहीं दिया जाता। तो ये हम अपने देसी स्टाइल में इसको chinese biryani को इंजॉय करेंगे, जो कि ज़बरदस्त किस्म की रेसिपी है, झटपट ही बन जाती है। और एक दफ़ा आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, मुझे पूरी उम्मीद है कि बच्चों को बहुत पसंद आएगी। और अगर आप ये रेसिपी ट्राई करते हैं तो हमेशा की तरह पिक्चर आप लोग मेरे साथ शेयर कर सकते हैं फेसबुक या फिर इंस्टाग्राम पे। चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, वीडियो को लाइक भी कीजिएगा। And always remember guys, home made is the best. मुझे अपनी दुआ में याद रखिएगा, खुश रहें, आबाद रहें, हंसते मुस्कुराते रहें। अल्लाह हाफिज़।